Hello everyone, welcome to EduChants. Today we'll completely revise guidance and counselling unit. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग यूनिट है, इनमें से सवाल बहुत सारे पूछे जा सकते हैं। There is possibility. हाँ, कुछ चीजें हैं जो टेक्निकल चीजें हैं, उन्हीं से सवाल ज्यादा आते हैं। तो चलिए देखते हैं कौन सा कौन सा वो क्वेश्चन हो सकता है। To guide means to indicate. यहाँ पे guidance का मतलब क्या होता है? To indicate, to point out and to show the way. ठीक है, किसी को रास्ता दिखाना, किसी को इंडिकेट करना, किसी को पॉइंट आउट करना। So you have to point the way, show the way. It means more than to assist. ये सिर्फ असिस्ट करना नहीं होता है, मदद करना नहीं होता है, उससे भी कई ज्यादा होता है। If an individual slips on the road, we assist him और to get up, but we do not guide him unless we help him to go in a certain direction. ये बस एक एग्जाम्पल के तौर पे था। मान लीजिए कोई इंसान रास्ते पे गिर जाता है, गलती से गिर जाता है, तो हम उसे उठाते हैं, मतलब वहां से उठाते हैं, उसे खड़ा करते हैं, फिर वो अपने रास्ते चला जाता है। ये असिस्टेंस है, ये आप उसे सिर्फ मदद कर रहे हो। लेकिन guidance वो होता है जब उसको अपने पैरों पे खड़ा करने के बाद उसको सही दिशा दिखाते हो कि आपको जाना कहाँ पे है। वो बोलेगा कि मुझे यहाँ पे जाना है, तो आप उसे डायरेक्ट करते हो कि ऐसे जाओगे तो आपको शॉर्टकट पड़ेगा, या फिर मान लीजिए वो भूल गया है, रास्ता भूल गया है, कुछ गलती कर बैठा है, या फिर मतलब ज्यादा उससे चोट लगी है, तो आप उसे रास्ते तक पहुंचाना जो है उसको गाइड कहते हैं। यानी कि you have to guide him और her to the proper destination with direction. ठीक है, और वो करता है कि नहीं करता उसके साथ आप रहोगे, देखोगे वो पहुंच रहा है कि नहीं पहुंच रहा है। The term guidance is related to all type of education, that is formal, non formal, vocational etcetera. ठीक है, ये सभी प्रकार के education को समझाता है, जैसे कि फॉर्मल, नॉन फॉर्मल, वोकेशनल, सभी फील्ड में हम guidance दे सकते हैं। Wherein the aim is to help the individual to adjust to his or her environment in an effective way. ठीक है, तो ये इफेक्टिव वे का मतलब क्या होता है? आपके खुद के एनवायरनमेंट में आप कैसे सबसे बेस्ट एडजस्ट कर पाओगे, इसलिए गाइड करते हैं। सिंपली आप सोचिए, आपको अपने टीचर्स जो हैं वो गाइड करते हैं। ठीक है, आप मैथ्स नहीं समझ पा रहे हो, इंग्लिश नहीं समझ पा रहे हो, तो वो आपको गाइड करते हैं। फॉर what, क्यों गाइड करते हैं, उनका एम क्या है, guidance का मतलब ही क्या है वहां पे? वो चाहते हैं आप अपने काम को, अपने गणित को या फिर अपने इंग्लिश को आप और बेहतर कर पाओ और इफेक्टिवली समझ पाओ। ठीक है, guidance can also be said that it is given to individuals in making appropriate choices and adjustment. यानी कि आप यहाँ पे ये दिखाना चाहते हो, आप बच्चों को या फिर इंडिविजुअल्स को guidance देते देते आप ये चाहते हो कि उनको लाइफ में प्रॉपर चॉइस करने में और प्रॉपर एडजस्टमेंट करने में मदद मिले। देखिए, अगर कोई अपने लाइफ में सही डिसीजंस नहीं ले सकता है, एडजस्टमेंट नहीं कर सकता है, तो वहां पे उसे किसी ना किसी के guidance की जरूरत है, वो भी राइट चॉइस के लिए। ऐसा नहीं है, मतलब guidance के लिए बहुत सारे लोग बैठे हुए हैं, लेकिन ऐसा guidance चाहिए जो उसका लाइफ चेंज कर दे, लाइफ में एक अच्छा डिसीजन लेने में मदद कर दे। ए पी जे अब्दुल कलाम जब मतलब कि अपना स्पीच दे रहे थे, उन्होंने कहा कि अपने लाइफ में उन्हें एक टीचर मिले थे एट क्लास सिक्स और सेवेंथ, जिन्होंने उनका लाइफ बदल दिया। ऐसे उन्होंने गाइड किया, ऐसे उन्होंने उन्हें रास्ता दिखाया जिसके बाद वो कभी रुके नहीं आज तक, ठीक है। So it is all about making choices and adjustment, right. Next is nature. Guidance का नेचर क्या होता है? सो guidance is basically जो program which is organized, it has a structure, system and personnel. Guidance program बहुत ही ऑर्गेनाइज्ड होता है, इसमें एक स्ट्रक्चर होता है, सिस्टम होता है और इसमें कुछ पर्सोनेल होते हैं। पर्सोनेल मतलब एक्सपर्ट्स होते हैं, ठीक है। It is an integral part of the school system. ये स्कूल सिस्टम का एक इंटीग्रल पार्ट है। It consists of specialized senses of testing, counselling, educational and vocational information, placement and follow up scheme. यहाँ पे क्या क्या होता है? यहाँ पे टेस्टिंग होता है, counselling होता है, एडुकेशनल और वोकेशनल इंफॉर्मेशन दिए जाते हैं। क्योंकि देखिए जिसको गाइड करना है उसे टोटली आप डॉक्टर करता है ना कि पूरा पहले से आप उसका आ, मतलब कि क्या बीमारी है उसको जानने की कोशिश करते हो, उसके बाद उसे इंफॉर्मेशन देते हो ये चीज नहीं करनी है, उसके बाद आप उन्हें आ, मतलब मेडिसिन वगैरह देते हो, then you follow up follow up लेते हो उसका क्या हुआ क्या नहीं हुआ। Its major aim is the promotion of student development. Student development ही हमारा ये बेसिक एम रहेगा। It helps children to develop and promote their ability to deal with their own problem. यहाँ पे बच्चे खुद के प्रॉब्लम के साथ कैसे डील कर सकते हैं यही हम चाहते हैं, हम उन्हें गाइड करते हैं। Whether it is personal, whether it is vocational, whether it is educational, हम उन्हें गाइड करते हैं, ठीक है। ऑब्जेक्टिव्स क्या है, इनका लक्ष्य क्या है, डायरेक्टली यहाँ पे पूछा जा रहा है क्या लक्ष्य है। To help individual by his own efforts as far as possible to realize the potentialities and to make maximum contribution to the society. ताकि हम गाइड इसलिए करते हैं, आपके अंदर का हुनर शायद आपको नहीं पता है, आपके अंदर का जो टैलेंट है वो शायद आपको नहीं पता है, बट आपके जो पोटेंशियल्स है उसको हम जानते हैं, हम चाहते हैं कि उसको आप रियलाइज करो और कंट्रीब्यूट करो अपने सोसाइटी के लिए। To help individuals to meet and solve his own problem and make proper choice and adjustment. आप हम आपको ये मदद करते हैं ताकि अपने प्रॉब्लम्स को आप समझ पाओ और अपने लाइफ में ना प्रॉपर चॉइस एंड एडजस्टमेंट कर पाओ। ऐसा नहीं है कि बिना guidance के जो आगे बढ़ जाते हैं वो बाद में रियलाइज करते हैं what I have done in my life. So you don't have any back gear, ठीक है। ऐसा कोई बैक गियर नहीं है जिसमें आप वापस लाइफ में आके सब कुछ ठीक कर सकते हो। इसलिए before making any judgement, before making any choice, you have to take the guidance of the learned person. To help the individual to lay a permanent foundation for sound and mature adjustment. यहाँ पे किसी भी इंडिविजुअल को आप एक फाउंडेशन प्रोवाइड करते हो, एक साउंड एंड मैच्योर एडजस्टमेंट के लिए आप उन्हें हेल्प करते हो। To help the individual to live a well balanced life in all aspect, जैसे कि physical, mental, emotional and social, ठीक है। मतलब आप अपने लाइफ में कैसे एक अच्छे बैलेंस्ड लाइफ मेंटेन कर सकते हो, physically, mentally, emotionally as well as socially, इसके लिए मदद करते हैं। Then providing psychological support, definitely guidance के जरिए हम उन्हें मानसिक स्तर पे साइकोलॉजिकली सपोर्ट करते हैं। Then adjustment and resource provision, यानी कि आप यहाँ पे एडजस्ट करना सीखते हो, रिसोर्स प्रोवाइड करते हो।
Problem solving and decision making, आप प्रॉब्लम सॉल्व करना स्टार्ट करते हो एंड you take decisions, ठीक है, मतलब उन्हें मदद करते हो so that they can solve their problem and they can make right decisions in their life. Next is improving personal effectiveness, आप कैसे पर्सनली अपने आप को और बेटर कर सकते हो उसके लिए। एंड इनसाइट एंड अंडरस्टैंडिंग, यानी कि आप में कैसे इनसाइट और अंडरस्टैंडिंग क्लियरली रहेगा उसके लिए आप गाइड करते हो। And final one is self actualization, बच्चा खुद को समझ पाएगा कि what I am and what I am suppose to do, ठीक है। Next is principles. कुछ प्रिंसिपल पर होता है ये guidance, क्योंकि guidance कोई भी किसी को भी नहीं दे सकता है, इसलिए आपको प्रॉपर टेक्निक्स जरूरी होता है, आपको counselling खुद समझना होता है, guidance खुद समझना होता है। So first principle is guidance is a life long process, हमेशा हमें guidance लाइफ टाइम मिलता रहेगा। It lays emphasis on individualization, हर एक इंडिविजुअल को इंपॉर्टेंस दिया जाता है। It gives importance to self direction, यहाँ पे खुद चलना पड़ता है। guidance में क्या होता है, आपको खुद चलना पड़ता है। ऐसा नहीं है कि मान लीजिए जैसे मैंने कहा आपको कोई गोल अचीव करना है तो वो गोल आप ही अचीव करोगे, आपके टीचर तो बस आपको गाइड करेंगे। ऐसा नहीं है कि वो टीचर खुद ही अपना गोल अचीव कर देंगे, मतलब आपके लिए वो गोल नहीं अचीव करेंगे। कहते हैं ना, जब हम कोचिंग वगैरह लेते हैं तो टीचर्स हमें क्या कहते हैं कि एग्जाम में आपको लिखना है, मैं आपके लिए नहीं लिख दूंगा। इसका मतलब क्या है, it is all about guidance, कि आपको खुद करना होता है। मैं गाइड कर सकता हूँ, हेल्प कर सकता हूँ, but I can not write for you in the answer book, ठीक है, आंसर बुक में मैं नहीं लिख सकता आपके लिए, खुद को लिखना पड़ेगा। So it is self directed, it is based on cooperation, ये कोऑपरेशन के जरिए लागू है। It is for all, ये सभी के लिए होता है। It is an organised activity, ये एक ऑर्गेनाइज्ड एक्टिविटी होता है, हाफाजेडली नहीं होता है। It's work, it works, workers need special preparation, मतलब इनमें जो वर्कर्स होते हैं यानी कि जो गाइड uh, होते हैं उनको स्पेशल ट्रेनिंग की जरूरत है, स्पेशल प्रिपरेशन की जरूरत है। It is flexible, ये बहुत ही फ्लेक्सिबल होता है। It is an inter related activity, ये एक इंटर रिलेटेड एक्टिविटी भी है। It is a deliberate process, और ये डेलिबरेट प्रोसेस होता है, हाफाजेडली ऐसे नहीं होता है, जानबूझ के करा जाता है, प्लान्ड एक्टिविटी होता है, ठीक है। स्कोप ऑफ guidance क्या है देख लीजिए। स्कोप क्या है, first you have to make right decision in career. Career में राइट डिसीजन लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए जब अभी आप लोग जो प्रिपेयर कर रहे हो, pgt हो गया, lecturer हो गया, असिस्टेंट प्रोफेसर हो गया, आप इस बार प्रिपेयर क्यों कर रहे हो और इतना जोरदार प्रिपेयर क्यों कर रहे हो? देखिए लाइफ में ना कुछ चीजें बहुत इंपॉर्टेंट होती है, जैसे कि मान लीजिए अपना स्टेटस, अपना जॉब, अपना करियर। देखिए एक बार आप जॉब क्लियर कर लेते हो, your life is going to be very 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 you know settled. उसके बाद आपको पीछे मुड़ के देखना नहीं पड़ेगा। अगर मान लीजिए इस स्टेज में आप कोई गलती करते हो, मान लीजिए इस स्टेज में आप कोई गलत डिसीजन ले लेते हो और करियर को छोड़ देते हो, तो फिर आप जीवन भर ये सोचोगे कि काश मैं वो कर लेता, काश मैं वो कर लेती तो आज मैं कहां होती। लेकिन वो होता या फिर होती कभी नहीं आने वाला है। This is your opportunity, grab it as soon as possible. Okay, so you have to make right choices. Next is proper use of tools and learning material. मतलब कि आपको यहाँ पे गाइड करा जाएगा how to choose some tools and materials. मतलब ऐसा नहीं है कि आप कहीं से भी कुछ भी पढ़ लोगे तो हो जाएगा। No, you have to select some tools and materials that to be you know provided by the guide. Next is adjustment of learning environment. मतलब आप कैसे अपने लर्निंग एनवायरनमेंट को एडजस्ट करोगे उसके लिए भी गाइड करा जाएगा। And final one is motivation to act and learn. जब तक आप खुद मोटिवेटेड नहीं हो तब तक आप कुछ भी नहीं कर सकते हो। You until and unless you are motivated to learn और to act, you can not go ahead. याद रखिए, आप सभी में भी वही होगा, एग्जाम है दो दिन के बाद, तो आप हमेशा मतलब माइंड में ये रखिए कि आप में मोटिवेशन कभी भी कम नहीं होना चाहिए। दिन पास आ रहे हैं, मेरे से नहीं होगा, मैंने सिलेबस कवर नहीं किया, मैंने ये नहीं किया, मैंने वो नहीं किया। याद रखिए, if you have knowledge, if you have skill, then आप अगर एक हफ्ते भी रिवाइज करे हो ना तो भी आपका हो जाएगा। अगर आपने सिलेबस कंप्लीट किया हुआ है ना तो भी हो जाएगा। लेकिन अगर आप कॉन्फिडेंट नहीं हो, अगर आपके अंदर मोटिवेशन नहीं है, तो फिर आप चाहे एक साल भी क्यों ना पढ़े हो, आप चाहे कितना भी इंटेलिजेंट क्यों ना हो, आपका जॉब नहीं निकलने वाला है। So you have to be motivated and you have to act very intelligently. ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं, टाइप्स ऑफ guidance भी पढ़ेंगे। तो first type of guidance is educational guidance. Definitely जहां पे education की बात आती है, education में हम सभी को guidance की जरूरत पड़ती है। ठीक है, it is a process of helping the individual to place himself or herself continually in the most favorable setting or environment for his or her education. मतलब कि अगर कोई अपने हिसाब से जो लर्निंग एनवायरनमेंट नहीं पाता है तो वहां पे वो guidance की उसको जरूरत है। उसको हम अच्छे से गाइड करेंगे ताकि वो उसे एक अच्छा सा फेवरेबल सेटिंग या फिर एनवायरनमेंट मिल जाए for education. It is concerned with helping the individual to plan wisely in his, his or her educational program and to put himself or herself in position to carry forward successfully that program along lines that society considered wholesome both for itself and for himself. देखिए, मतलब कि यहाँ पे किस प्रकार का guidance होगा। जैसे कि आप लोग अपने टीचर से, अपने गाइड से क्या पूछते हो कि सर कैसे पढ़ेंगे, कौन सा पोर्शन कवर करेंगे और कितना टाइम पढ़ेंगे तो हमारा एग्जाम क्लियर होगा। तो यहाँ पे वो आपको क्या करते हैं, एक प्रॉपर प्लान देते हैं। तो यहाँ पे इंडिविजुअल एक प्रॉपर वाइज प्लान तैयार करेगा जिसमें वो क्या करेगा, अच्छे से वो प्लान को कैरी आउट करेगा, so that both the society as well as the person will be benefited. ठीक है, उसके बाद आते हैं school guidance program can help students develop critical thinking, decision making and problem solving skills. School guidance program में क्या होता है, students develop critical thinking, student अपना क्रिटिकल थिंकिंग डेवलप करता है, डिसीजन मेकिंग पावर डेवलप करता है और प्रॉब्लम सॉल्विंग, जो मैंने पहले से भी बता दिया है, ये एडुकेशनल था। अब हम चलेंगे वोकेशनल और करियर guidance. कभी कभी हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि हम कौन सा वोकेशन अपनाएं, कौन सा काम करें। ठीक है, तो करियर guidance और वोकेशनल guidance क्या होता है, it is the process of assisting the individual to choose an occupation Career, prepare for it, enter upon and progress in it. ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ आपको कह दूं कि आप डॉक्टर बन जाओ, ये guidance नहीं होता है। मैंने कहा कि आप नहीं करोगे वो वाला, वो खुद बच्चा करेगा, लेकिन you have to stay with the child for the last aim. तो आपको लास्ट तक रहना पड़ेगा। इसलिए आप उनके लिए कहोगे ऑक्यूपेशन करियर कौन सा है पहले बताओगे, फिर वो चूज करेंगे किसी एक को, then you have to prepare them, मतलब prepare for it, you will have to stay with them during their preparation. Preparation में आप उनके साथ रहोगे। एंटर अपॉन, कैसे वो एंट्रेंस देंगे, कैसे वो उस करियर में जाएंगे, then progress in it. सिर्फ जॉब ले लेने से कुछ नहीं होता, आगे भी बढ़ना होता है। How to progress in it, कैसे इंक्रीमेंट होगा, कैसे आगे बढ़ोगे, कैसे प्रमोशन होगा, तो ये सारी चीजें आप जो guidance देते हो इसको कहते हैं वोकेशनल और करियर guidance. Vocational or career guidance concern itself with student in the academic course in high school, college, in trade and commercial courses, categories as well as vocational courses. यहाँ पे किस प्रकार का guidance होता है बेसिकली, यहाँ पे वो स्टूडेंट्स आते हैं आ, मतलब कि जो एकेडमिक कोर्स के बाद, मतलब हाई स्कूल, कॉलेज और ट्रेड कॉमर्शियल कोर्सेज के बाद वो चाहते हैं वोकेशनल कोर्सेज लेना। मतलब कि आप ये जो वोकेशनल guidance है ना वो हर स्टेज में दे सकते हो, हाई स्कूल में दे सकते हो, कॉलेज, ट्रेड, कॉमर्स, कहीं पे भी आप दे सकते हो। नेक्स्ट is personal और सोशल guidance, ये बहुत जरूरी है। This include social, emotional, leisure time guidance. It concern with the problem of health, emotional adjustment, social adjustment etcetera. मान लीजिए किसी को सोसाइटी में एडजस्ट करने में, इमोशन को मैनेज करने में और अपना जो लीजर टाइम है उसको मैनेज करने में दिक्कत आ रही है, तो वहां पे वो किसी से guidance लेता है और यहाँ पे वो उसके हेल्थ प्रॉब्लम को, इमोशनल एडजस्टमेंट को, सोशल एडजस्टमेंट को प्रॉब्लम मानते हुए उसका सोल्यूशन देता है। मतलब how to control your emotion, how to you know socially fit, how to uh, adjust yourself in the changing society as well as how to you know take care of your health. ये सारी चीजें का यहाँ पे प्रॉब्लम जो है ये सॉल्व करा जाता है, guidance दिया जाता है। That is called personal और social guidance. Clear? Purpose of personal guidance is to help the individual to help himself or herself in regard to his or her physical, emotional, social, moral and spiritual development. यानी कि यहाँ पे जो guidance है, यहाँ पे जो पर्सनल guidance का जो पर्पस है, इसका मतलब यह है कि आप उस इंडिविजुअल को हेल्प कर रहे हो ताकि वो अपने खुद के physical, emotional, social, moral and spiritual development में वो भाग ले सके, खुद को जान पाए कि मुझे किस चीज की जरूरत है, फिजिकल डेवलपमेंट के लिए मुझे क्या चाहिए, इमोशनल डेवलपमेंट के लिए मुझे क्या चाहिए, वो शायद नहीं पता है उसको, आपको उसे बताना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे सब कुछ करेगा कौन? खुद इंडिविजुअल, आप नहीं करोगे। रिक्रिएशनल guidance क्या होता है? It can be given to help choosing recreation which are suited to his or her personal characteristics. Recreation मतलब अभी आपका लीजर टाइम चल रहा है, आप कुछ प्रोडक्ट प्रोडक्टिव करना चाहते हो, ठीक है, आप कुछ न, मतलब कुछ ऐसा करना चाहते हो जिससे आपका जो टाइम है वो किसी अच्छे चीज में इन्वेस्ट हो जाए, तो वो रिक्रिएशनल guidance होता है जो कि पर्सनल कैरेक्टरिस्टिक ऊपर डिपेंड करता है। मतलब कि आप मान लीजिए कोई आपको शायरी में पसंद है, किताबें लिखना पसंद है, स्टोरीज लिखना पसंद है, तो you can engage in writing. If you are a dancer or singer, you can engage in it. If you are a struggler, जो स्ट्रगल कर रहा है, तो फिर आप पढ़ाई में ध्यान दे सकते हो या फिर कुछ इस चीजों पे ध्यान दे सकते हो। Next is community guidance. Community guidance क्या होता है? It involves assistance to individual in planning a program of activities which he or she balance with his or her personality trait or his or her other activities. यानी कि यहाँ पे आप एक इंडिविजुअल को हेल्प करते हो सो that वो क्या कर सके, अपने आप को जो कम्युनिटी में एडजस्ट कर पाए, जो भी चीजें हैं ना कम्युनिटी में इम्बैलेंस है उसको वो बैलेंस कर पाए। ठीक है, अब चलेंगे हम counselling पर। वो तो था guidance और ये counselling, दो this both seems similar, दोनों ही सिमिलर लग सकते हैं, लेकिन they are not, they are different. How? The word counselling comes from the Latin word consilium. Consilium का मतलब होता है एडवाइस, जहां पे एडवाइस दिया जाता है किसी को, विशेष करके आप किसी को अगर कोई बुद्धि देते हो कि ये करो वो करो, तो वो एडवाइस होता है। Counselling is a unique helping relationship in which client is provided the opportunity to learn, feel, think, experience and change in ways that he or she thinks is desirable. Counselling वो एक यूनिक रिलेशनशिप होता है क्लाइंट और काउंसली के बीच में। counselling किसे दिया जाता है? क्लाइंट को, ठीक है, काउंसली होता है, और काउंसलर कौन होता है? जो उसे काउंसिल करता है। सो क्लाइंट और काउंसलर के बीच में एक ऐसा रिलेशन होता है जहां पे दोनों ही they give opportunity to learn, feel, think, experience and change in the ways what he or she thinks is desirable. यानी कि जो डिजायरेबल है उसी चीजों पे आपको करना चाहिए। मतलब आप कुछ गलत करने जा रहे हो, आप कुछ डिसीजंस गलत ले रहे हो, उस स्टेज में काउंसलर आपको अच्छे से समझेगा और कहेगा कि देखिए कोई भी डिसीजन ऐसे जल्दबाजी में नहीं लेना चाहिए, you have to be very much careful while taking decision, because once you take any decision you can not revert, पीछे वापस नहीं आ सकते हो। सो, इसलिए which is desirable, जो डिजायरेबल है, जो आपसे हम चाहते हैं, जो दुनिया चाहती है, वही करो, अपने दिल की सुनो, ठीक है। Counselling denotes a professional relation between a trained counsellor and client. देखिए काउंसलर जो होता है ना वो ट्रेन्ड होता है, एक प्रोफेशनल होता है, ठीक है। This relationship is usually person to person, although it may sometimes involve more than two people. ये पर्सन टू पर्सन रिलेशन होता है, मतलब एक पर्सन दूसरे पर्सन के साथ बातें करता है, और यहाँ पे एक पर्सन है ट्रेनर यानी कि जो काउंसलर, और दूसरा है क्लाइंट यानी काउंसली। इन दोनों के बीच में एक अच्छा रैपो बिल्ट होता है, एक अच्छा रिलेशन बिल्ट होता है। It is designed to help the client understand and clarify his view of life, the space, so that he may make meaningful and informed choices consonant with his essential nature in those areas where choices are available to him. मतलब कि किसी एक इंसान में बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है, किसी चीज को लेकर के बहुत ज्यादा परेशानी है और वो डिसीजन नहीं ले पा रहा है, तो यहाँ पे जो काउंसलर रहेगा वो उसको अच्छे से समझने की कोशिश करेगा, सिचुएशन को समझने की कोशिश करेगा और जो भी उसके पास चॉइसेस है उनमें से जो बेस्ट चॉइस उसे लगे कि बेस्ट चॉइस यही रहेगा, उसको समझाने की कोशिश करता है। मतलब ऐसा नहीं है कि जल्दबाजी में कोई डिसीजन लेने के लिए कहेगा, नहीं, you have to understand the outcomes basically. मतलब आप तो डिसीजन ले लोगे लेकिन उसके बाद आउटकम क्या होगा क्या आपको पता है? नहीं पता होता है। जब कोई डिसीजन लेता है ना कोई इंसान, तो उसको अपने कॉन्सिक्वेंस के बारे में नहीं पता होता है, रिजल्ट के बारे में नहीं पता होता है। बट यहाँ पे कहा गया है काउंसलर उसे समझाएगा कि what will be the consequences and what is going to help him for future. ठीक है, नेचर में आते हैं। counselling क्या होता है, मैंने अभी कहा ये दोनों के बीच में होता है। So counselling is a two way process. एक क्लाइंट होता है, एक काउंसलर होता है, दोनों के बीच में होता है। Counselling is not an advice giving. देखिए guidance में क्या था, बस आपको एडवाइस दिया जाता था, ये करोगे तो बेहतर रहेगा, लेकिन counselling में वैसा नहीं होगा। ये सिर्फ एडवाइस नहीं देगा, पूरा का पूरा साथ रहेगा, देखेगा कि क्या गलती हो रहा है, जहां पे गलती हो रहा है वहां पे वो आपको फीडबैक देगा, प्लान चेंज करेगा। Counselling is not thinking for the client but thinking with the client. याद रखिए ये वाला, it is not thinking for the client. हम क्लाइंट के बारे में नहीं सोचेंगे बल्कि क्लाइंट के साथ सोचेंगे, विथ the client, हम उसके साथ साथ रहेंगे। Counselling is based on certain fundamental assumption. इसमें कुछ अजम्पशंस हैं, कंडीशंस हैं, प्रिंसिपल्स हैं। Counselling is not interviewing but conversing with the client in order to help him or her develop self understanding. यहाँ पे सिर्फ उसका इंटरव्यू नहीं लेना है, हम उसके साथ अच्छे से एक वार्तालाप करेंगे, एक बातें करेंगे जिससे वो खुद को समझने लायक बन जाए। Counselling help the individual to become self sufficient, self directed and self dependent. Counselling एक इंडिविजुअल को सेल्फ सफिशिएंट बनाता है, सेल्फ डायरेक्टेड बनाता है और इंडिपेंडेंट बनाता है। ऑब्जेक्टिव तो बहुत सारे हैं, उनमें से देखिए फर्स्ट ऑब्जेक्टिव है to improve personal effectiveness. Personally वो अपना कैरेक्टरिस्टिक पर्सनालिटी को चेंज कर सके। To assess an individual chance to success, अपने सक्सेस के बारे में सोच सको, मतलब कि जो पहले सोचता था मेरे से नहीं होगा, वो अभी डेवलप करेगा सेल्फ कॉन्फिडेंस और कहेगा कि मैं सक्सेस के पास ही हूँ। To create awareness of client in the availability of job and how to progress in it. मतलब कि लोगों को, जो क्लाइंट को, जिसको भी आप काउंसिल कर रहे हो, उन्हें बताओगे what are the availability of job, job कितना अवेलेबल है और इसमें आगे कैसे बढ़ सकते हो। Then is problem resolution, कैसे प्रॉब्लम सॉल्व करा जा सकता है उसके बारे में उसे बताओगे। Achievement of positive mental health, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आजकल, सब में पॉजिटिविटी नहीं होता है, सब में नेगेटिविटी होता है। So you have to develop positive mental health among them. Making decision बहुत ही इंपॉर्टेंट, पॉजिटिव मेंटल हेल्थ रहेगा तो पॉजिटिव डिसीजन लोगे, नहीं तो नेगेटिव डिसीजन लोगे, उसके बाद पछताओगे, वहां पे ना guidance काम करेगा ना counselling.
To attain in student self attainment, वो सेल्फ अटेन करेंगे खुद को, जो एट the apex stage तक वो लेके जाएंगे खुद को। To make balance between wants and reality, अपने वांट्स और अपने रियलिटीज के uh, बीच का जो चीजें हैं उनको समझ में आएगा, वो बैलेंस भी कर सकेंगे। To assist teachers and school personnel in understanding the need and problems of each student. यहाँ पे टीचर्स को भी और स्कूल के जितने भी पर्सनल यानी कि जो स्टाफ हैं उनको ये समझ मतलब समझा जाएगा कि what are the need and problems of each child. इस स्टेज में बच्चों को क्या जरूरी है, उनको क्या चाहिए, ठीक है, need and problems of each student. Next is to help student develop proper attitude towards themselves, others, school, values, interest, morals, beliefs and disciplines. यानी कि यहाँ पे स्टूडेंट को हम प्रॉपर एटीट्यूड डेवलप कराने में मदद करेंगे, proper values, interest, moral belief, ये सब के लिए हम उन्हें मदद करेंगे। Next is scope of counselling. क्या क्या स्कोप है? counselling इंडिविजुअल को दिया जा सकता है, counselling ग्रुप को दिया जा सकता है, counselling वोकेशन के रिगार्डिंग दिया जा सकता है और education में भी counselling दिया जा सकता है। Next is types और approach of counselling. First approach is the directive approach. नाम से ही पता चल रहा है, मैंने कहा था दिमाग में ज्यादा शोर मत दीजिए, बस ये सोचिए डायरेक्टिव मतलब डायरेक्शन देना। जैसे कोई कमांडर कहता है कि भागो, रन, कहते ही आप भागना शुरू कर देते हो, जंप मतलब जंप करना शुरू कर देते हो, ये डायरेक्शन होता है। तो जहां पे सिर्फ कमांड होता है वहां पे डायरेक्शन होता है। As the name itself implies, this approach envisage a more active role for the counsellor. यहाँ पे काउंसलर बहुत ज्यादा एक्टिव होता है क्योंकि यही कमांड देगा, यही डायरेक्शन देगा। Counsellor employs varying degree of direction to the to help the counselee to reach sound solution. एक टारगेट यहाँ पे सेट किया हुआ है, यहाँ तक पहुंचने के लिए काउंसलर क्या करेगा, यहाँ पे आपको डायरेक्ट करेगा कि गो there, तो आप भागोगे और अपने गोल तक पहुंच जाओगे। लेकिन यहाँ पे काउंसलर बहुत इंपॉर्टेंट है, काउंसलर जो कहेगा आप वही करोगे। Also through his or her own specialized knowledge and experience in the scientific diagnosis and interpretation of data, counselees are helped to reach earlier solution for their problem. यहाँ पे एक स्पेशलाइज्ड नॉलेज, मतलब कि अपने स्पेशलाइज्ड नॉलेज के द्वारा, एक्सपीरियंस के द्वारा वो डायग्नोस करेगा क्या प्रॉब्लम है और डेटा को इंटरप्रेट करेगा और उसके बाद उसको सोल्यूशन के लिए भेजेगा। मतलब कि यहाँ पे सब कुछ कौन करता है? काउंसलर करता है, सब कुछ काउंसलर करेगा, ठीक है। और फाइनली जो करना होगा वो काउंसिल ही करेगा, यानी कि क्लाइंट करेगा। क्लाइंट को बस बता दिया जाएगा, देखो भाई मैंने ये सोल्यूशन निकाला है, अब इसको आप फॉलो करोगे तो आप सक्सेसफुल बन जाओगे, ठीक है। अब आता है नॉन डायरेक्टिव। वहां पे तो डायरेक्टिव, जहां पे डायरेक्शन दिया जाएगा, कमांड दिया जाएगा, यह है non directive counselling. So in this approach counsellor provides an atmosphere in which the client can fully explore his or her own thoughts and feelings freely without any fear or pressure. यहाँ पे कहा जा रहा है कि यहाँ पे काउंसलर जो रहेगा ना वो बोथ साइडेड सोचेगा, मतलब ऐसा नहीं है कि सिर्फ काउंसलर ही सोचेगा। तो यहाँ पे एक ऐसा एनवायरनमेंट, एटमॉस्फेयर क्रिएट करा जाएगा जहां पे क्लाइंट अपने आप को एक्सप्लोर कर पाएगा, अपने थिंकिंग्स, अपने फीलिंग्स को समझेगा एंड विदाउट एनी फियर वो कुछ भी शेयर करने के लिए रेडी रहेगा। Thus by making the counselee understand his or her potentialities, the counselor acts as a catalyst agent. यहाँ पे काउंसली को मतलब अपने आप को समझने के, अपने पोटेंशियल को समझने के लिए काउंसलर वो सारा प्रयास करेगा। कैटलिस्ट मतलब वो कोशिश करेगा कि आप कैसे, मतलब आपके लिए ऐसा आ, मतलब एनवायरनमेंट क्रिएट करा जाएगा जहां पे काउंसलर अपने क्लाइंट से वो सब कुछ करने के लिए कहेगा जो उसके लिए बेनिफिट रहेगा। मतलब वो कुछ कहेगा नहीं, बस आप अपने आप ही करना स्टार्ट कर दोगे, ठीक है। Here the source of data is the client himself or herself and the responsibility for change rests with the counselor rather than the counselor. यहाँ पे जो source of data है वो खुद client है, और यहाँ पे मतलब कि client क्यों data है, क्योंकि क्लाइंट जो भी कहता है वो काउंसलर मान लेता है, कोई चीज फोर्स नहीं करता है, जो भी आप कहोगे उसको वो मान लेगा। और यहाँ पे जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है ना वो काउंसलिंग खुद करता है, ना कि काउंसलर। आप जब तक नहीं चाहोगे खुद को नहीं बदल सकते। इक्लेक्टिक अप्रोच में क्या होता है, counsellor bases his or her counselling on concepts taken from various available view points. Counsellor यहाँ पे अलग अलग तरीके के व्यू पॉइंट से आ, मतलब कि counselling करता है। मतलब कि मान लीजिए डायरेक्टिव नॉन डायरेक्टिव दोनों को अगर मिश्रण कर देते हैं तो वो बन जाता है eclectic. He or she owes no specific theoretical uh, allegiance. Instead, incorporate those procedures and techniques which he or she believes to be most effective in the case of that particular counselee without any prejudice or bias to any particular school of thought. कभी कभी हम ना क्या कर देते हैं, या तो डायरेक्टिव बन जाते हैं हमेशा के लिए, या तो नॉन डायरेक्टिव बन जाते हैं। हमें कभी कभी सिचुएशनल होना पड़ेगा, यानी कि जो सिचुएशन के लिए इफेक्टिव लगे, या डायरेक्टिव या नॉन डायरेक्टिव, वो सिचुएशन वाइज इफेक्टिव जो रहेगा उसी के वाइज आपको क्या करना है, आपको काम करना पड़ेगा, ठीक है। अब चलते हैं सेंट्रल हाइपोथेसिस पर। What is central hypothesis? Carl Rogers ने दिया है सेंट्रल हाइपोथेसिस। चीफ कंपोनेंट है, चीफ प्रोपोनेंट है जो सेंट्रल हाइपोथेसिस के। He he has formulated a central hypothesis as follows. इन्होंने कहा the individual has within herself the capacity latent if not evident to understand those aspect of herself and of his or her life which are causing him or her dissatisfaction, anxiety, pain, and the capacity, the tendency to reorganize herself or and his or her relation to life, um, to life in the direction of self-actualization and maturity in such a way as to bring greater degree of internal comfort. यानी कि यहाँ पे कहा जा रहा है सभी इंडिविजुअल्स के अंदर ना कुछ कैपेसिटी होता है जो कि इन uh, मतलब इनबिल्ट होता है, लेटेंट होता है, ठीक है। आपके अंदर वो क्वालिटी है, ठीक है। कभी कभी कुछ चीजें होते हैं लाइफ में ना जो आपको डिससेटिस्फाई कर देते हैं, जैसे एंग्जाइटी, पेन, ये सब वगैरह होता है, ठीक है। कैपेसिटी भी होता है आपके अंदर टू रीऑर्गेनाइज रिलेशनशिप और अपनी लाइफ को और भी बेहतर बनाने के लिए। और इसीलिए यहाँ पे कहा जा रहा है कि एक हाइपोथेसिस ये भी है कि आपके अंदर कुछ भी हो सकता है, कुछ अच्छे कैरेक्टरिस्टिक्स हो सकते हैं, कुछ बुरे कैरेक्टरिस्टिक्स हो सकते हैं, but you have some degree of chance और self actualization through which you can achieve the degree of internal comfort. ठीक है, मतलब आपकी जिंदगी में खुशहाली वापस आ सकती है। The capacity will be realized when the therapist can create a psychological climate characterized by genuine acceptance of the client as a person of unconditional worth. वो कैपेसिटी मतलब आप फिर से वही खुशी, वो कंफर्ट फिर से हासिल कर सकते हो। ये आप में तब रियलाइज करोगे जब आपको कोई थेरेपिस्ट यानी कि आपको कोई काउंसलर जब आपको counselling करेगा और आपके लिए ऐसा एक क्लाइमेट क्रिएट करेगा जहां पे आप जेन्युइनली समझ पाओ कि आपका क्या मतलब है, आपका क्या वर्थ है, आपका क्या वैल्यू है। It is further hypothesized that in such an accepting, understanding and non threatening atmosphere the client will reorganize herself. मतलब कि ये फिर से यही कहा जा रहा है कि ये एक ऐसा एनवायरनमेंट है जहां पे आप खुद को एक्सेप्ट करते हो, अंडरस्टैंड करते हो और कोई दबाव नहीं होता है आपके अंदर, ठीक है, और आप खुद को रीऑर्गेनाइज करते हो, फिर से वही बना देते हो जो पहले आप थे। ठीक है, अब चलते हैं स्टेप्स और टेक्निक्स ऑफ counselling. अब देखिए क्या क्या स्टेप है यहाँ पे, अलग अलग तरीके के स्टेप्स देखेंगे। पहले जब आप counselling दोगे तो you have to first analyse. Analyse किसको करते हैं हम लोग? एनालाइज the client और counselling. Then synthesise, जो डेटा आपने कलेक्ट किया है उसके रिगार्डिंग उसको आप सिंथेसाइज करोगे। Then diagnosis, इस डेटा के अनुसार देखोगे उसका प्रॉब्लम क्या है। उसके बाद आप प्रोग्नोसिस करोगे, यानी कि आप उसका रेमेडी दोगे। उसके बाद उसको counselling करोगे, then आप उसके फॉलोअप में लग जाओगे। उसके बाद आते हैं मतलब कि दूसरा स्टेप, क्या स्टेप हो सकता है? First, readiness of the counselee. हमने क्या पढ़ा था? लॉ ऑफ रेडीनेस, मतलब जब तक काउंसली रेडी नहीं है, जब तक क्लाइंट रेडी नहीं है, आप उसे कितना भी समझा दो उसे समझ में नहीं आएगा, उसे जितना भी आप मोटिवेट कर लो वो मोटिवेटेड नहीं होगा। So readiness is very important. You have to, हमने क्या पढ़ा था साइकोलॉजी में कि हमें हमेशा हर सिचुएशन के लिए रेडी रहना पड़ेगा, so that we can accept the reality. ठीक है, रेडीनेस ऑफ the counselee, तो वो रेडी रहना चाहिए। Counter will of the counselee, मतलब उसका भी उतना विल होना चाहिए, will power होना चाहिए, इच्छा होनी चाहिए, उसमें उतना जागृता होना चाहिए, उसमें उतना जुनून होना चाहिए, ठीक है, तब जाकर के वो आपकी बात सुनेगा। कलेक्शन ऑफ केस हिस्ट्री, उसका केस हिस्ट्री कलेक्ट करोगे काउंसली का। एस्टेब्लिशिंग अ गुड रैपो, एक अच्छा रिलेशन मेंटेन करोगे। ट्रांसफरेंस, मतलब कि आपके बीच में जो भी बातें होंगी वो क्लियर कट हो गए। Then counter transference, मतलब आप बिना सोचे उसके साथ पूरा फुल्ली खुलम खुला बात करते हो, तो ये भी आपके साथ उतना फ्रैंक होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद रेजिस्टेंस ऑफ बिहेवियर, उसके बाद उसका बिहेवियर जो है उसको आप स्ट्रेंथनिंग करोगे। टूल्स ऑफ guidance, हम चलेंगे क्या क्या टूल्स होते हैं जो हम यूज करते हैं ड्यूरिंग guidance. तो first is interest inventory. Interest inventory नाम से ही पता चल रहा है इंटरेस्ट नापने के लिए। In determining the educational and vocational success of an individual, interest is an important factor. Interest बहुत इंपॉर्टेंट होता है किसी भी आ, मतलब स्टूडेंट का एजुकेशनल और वोकेशनल सक्सेस जानने के लिए। स्ट्रॉन्ग ने कहा interest is the sum total of likes and dislikes for a wide range of stimulus subject and activities. एक बहुत ही मतलब हमारे पास बहुत सारे चॉइसेस होते हैं, बहुत सारे ऑब्जेक्ट एक्टिविटीज होते हैं, ये सारे के सारे चीजों को, किसी चीज को हम लाइक करते हैं, किसी चीज को डिसलाइक करते हैं, ये सभी को मिला के हमारा इंटरेस्ट बनता है। Then आते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स। इंटरेस्ट क्या होता है, इसमें क्या होता है इंटरेस्ट इन्वेंटरी में।
इंटरेस्ट क्या होता है? They are shaped by both hereditary and environment factor. कभी कभी हेरिडिटरी इंटरेस्ट आता है, कभी कभी एनवायरमेंटल भी आता है। Generally speaking there is some relation between interest and ability. आपका जिसमें इंटरेस्ट रहेगा उसी में आपका एबिलिटी रहेगा। Suppose you want to be a teacher, your interest is in teaching, so you will be developing your teaching ability, ठीक है। There is some relation between vocational and educational interest. Vocational interest और educational इंटरेस्ट मैच करते हैं। अगर आपको साइंस पसंद है तो आप इंजीनियर डॉक्टर बनोगे, ठीक है। The interest of the individual tend to become less varied with increasing age. जितना जितना आपका उम्र बढ़ेगा उतना उतना आपके पास डिक्रीज हो जाएगा, मतलब लेस वेराइटी मिलेगा आपको इंटरेस्ट में, आपका इंटरेस्ट कम हो जाएगा, सिर्फ पूजा पाठ में लग जाओगे, एक ही इंटरेस्ट रहेगा। यूज कहाँ पे करते हैं इस इंटरेस्ट इन्वेंटरी को? कहा गया providing vocational guidance. Vocational guidance देते वक्त, selecting suitable person for job, job के लिए जो सुइटेबल पर्सन जॉब के लिए सिलेक्ट करते हैं उस वक्त भी होता है। It gives idea about liking of student of for activities, subject etcetera which help teacher in decision making. यानी कि uh, मतलब आप स्टूडेंट से डेटा ले सकते हो कौन सा एक्टिविटी कौन सा सब्जेक्ट उन्हें पसंद है इंटरेस्ट इन्वेंटरी से, ताकि जो टीचर है वो अपने हिसाब से प्लान कर सके कैसे इंटरेस्ट को और भी बढ़ा सकते हैं, ठीक है। It motivates individual to learn, इससे uh, मतलब इंडिविजुअल को मोटिवेशन मिलता है। It provides valuable information to counsellor, counsellor को ये इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है। In order to measure interest vocation in vocation in academic course and subject in curricular and social activity, certain interest inventory have been organized. तो वोकेशन को देखने के लिए, एकेडमिक कोर्स को देखने के लिए, करिकुलर एंड सोशल एक्टिविटीज को देखने के लिए को, तो कुछ इंटरेस्ट इन्वेंटरी बनाए गए हैं। इनमें से दो सबसे इंपॉर्टेंट जो है इसको याद रखिए, फुल फॉर्म पूछ सकता है। फर्स्ट is जिसके बारे में मैंने कहा था डेफिनेशन स्ट्रॉन्ग का, उसी स्ट्रॉन्ग मतलब उन्होंने ही दिया है strong vocational interest blank S V I B, ठीक है। और एक है कुडर प्रेफरेंस रिकॉर्ड वोकेशन, ठीक है, के पी आर इसको कहा जाता है, ठीक है। अब आता है एटीट्यूड स्केल। एटीट्यूड क्या है, एटीट्यूड स्केल क्या है, ये आपने ऑलरेडी मेजरमेंट एटीट्यूड में पढ़ा है, मतलब कि साइकोलॉजी में भी पढ़ा होगा, उसके साथ ही साथ मेजरमेंट असेसमेंट में भी पढ़ा होगा। Attitude are expressions of how much we like और डिसलाइक वेरियस थिंग। हमारा एटीट्यूड वो होता है हम कितना किसी को मतलब किसी चीज को लाइक और डिसलाइक करते हैं। Attitude represent our evaluation performance towards a wide variety of object, event, person, situation. हमारा क्या इवैल्यूएशन है, हमारा क्या परफॉर्मेंस है towards different object, different event, different person. Attitude need to be tested because our social life depend on some desirable attitude. हमारा एटीट्यूड जो है वो उसको टेस्ट करके सोशल लाइफ के साथ एडजस्ट करना जरूरी है। क्यों जरूरी है? क्योंकि it is desirable by others. क्योंकि आप जिस सोसाइटी में रहते हो, सोसाइटी चाहता है आप ये एटीट्यूड अपने पास रखो, चाहे आप हमारे अंदर कितना भी अच्छा ही क्यों ना हो, सोसाइटी जो चाहता है हमें वो करना पड़ेगा, because we live in a society. Various scaling techniques have led to the development of different type of attitude scale which provide quick and convenient measure of attitude. कुछ स्केलिंग टेक्निक्स होते हैं जिससे हम अपने एटीट्यूड को मेजर भी कर सकते हैं और उसे मतलब चेंज भी कर सकते हैं, डेवलप भी कर सकते हैं। And uh, the attitude scale which are developed using this scaling technique consists of a number of carefully edited and selected items called statement. कुछ ऐसे statements होते हैं attitude scale में जिसके जरिए हम क्या करते हैं, उसको measure करते हैं। Attitude scale can be measured through statements. Uses क्या है, अब इसको कैसे use करते हैं हम लोग, देखिए, it is used to measure the degree of positive and negative feeling associated with any slogan, person, institution, religion, political party. किसी के लिए या फिर किसी चीज के लिए अगर आपका जो फीलिंग है वो जानना चाहते हो तो एटीट्यूड स्केल मेजर कर सकते हो। These are also used in public opinion survey. Public opinion क्या आपका क्या कहना है जो इंटरनेट को लेकर के या फिर ऑनलाइन गेमिंग को लेकर के वगैरह वगैरह। Educationists, for example, conduct opinion survey to find out how people feel about educational issues. Education में बहुत सारे issues हैं, इसके regarding लोगों का क्या कहना है उस पर आप use कर सकते हो। However, the method of equal appealing interval और method of summative rating have been extensively used in attitude और opinion research. ठीक है, मतलब equal appearing interval और method of summative rating ज्यादा use होता है। अब टाइप्स में हम चलेंगे, थोड़ा सा इसको थोड़ा सा एलेबरेट करेंगे। Uh, मतलब एटीट्यूड स्केल जो कि uh, मतलब या तो आपको guidance counselling में पूछेगा, या तो साइकोलॉजी में पूछेगा, या तो वो असेसमेंट में भी पूछ सकता है। एटीट्यूड स्केल क्या होता है? First is method of equal appearing interval, जो मैंने कहा, इसको थर्स्टन ने डेवलप किया है, थर्स्टन एंड शेव ने। Attitude score of individual obtained by this method has an absolute interpretation in terms of psychological continuum of scale value of the statement making up the scale. यानी कि यहाँ पे जो एटीट्यूड स्कोर है इंडिविजुअल का, सो इसे हम एब्सोल्यूट इंटरप्रिटेशन के टर्म्स पे हम लोग कलेक्ट करते हैं। एब्सोल्यूट मतलब which is not concrete. If this score falls in the middle range of the psychological continuum, जैसे हमने एन पी सी में पढ़ा, अगर मिडिल में आता है तो एवरेज है, यहाँ पे एक्सट्रीम एंड्स है। वैसे ही अगर मिडिल रेंज में आता है the attitude of individual is described as neutral. Middle में आता है तो न्यूट्रल कहेंगे। If it falls toward the favourable, अगर आगे जाता है फेवरेबल के थ्रू तो हम यूं कह सकते हैं it is favourable. If it falls toward the unfavourable it is unfavourable. अगर नेगेटिव में आता है तो it is unfavourable. Clear? अब आता है method of summated ratings developed by Likert. Likert ने दिया है, ये बहुत ही फेमस है, आपको पता है। Item score is obtained by assigning arbitrary weight, जैसे कि पांच स्टार तीन दो एक, किसी भी चीज को जैसे हम लोग रेटिंग देते हैं five four three two one, अच्छा लगे तो फाइव या फिर फोर देते हैं, अच्छा नहीं लगेगा तो वन और टू देते हैं, या फिर strongly agree, agree, undecided, disagree, strongly disagree करके देते हैं। इसी के पॉइंट ऑफ व्यू से हम क्या करते हैं, उसका वेटेज डिसाइड करते हैं। In other hand the scoring weight of one two three four five are used to respective responses for statement opposing to the point view. An individual score on uh, a particular attitude scale is the sum of his rating on all item. मतलब आपका जो स्कोर आएगा it is overall score, overall rating of all item. ठीक है, नेक्स्ट is, और क्या रेटिंग स्केल हो सकते हैं, एरर चॉइस टेक्निक से हो सकता है, फ्री रिस्पॉन्स टेक्निक से कर सकते हो, पेयर्ड कंपैरिजन कर सकते हो और ओपिनियन पोल कर सकते हो। इससे आप एटीट्यूड मेजर कर सकते हो।
अब और क्या टेस्ट कर सकते हैं? अब इंटेलिजेंस टेस्ट कर सकते हैं। So intelligence is general capacity और potential for learning. It is the entire repertoire of acquired skill, knowledge, learning set and generalization tendency considered intellectual in nature that are available at any one period of time. यानी कि इंटेलिजेंस वो स्किल होता है, वो नॉलेज होता है, वो लर्निंग होता है, वो जनरलाइजेशन टेंडेंसी होता है जो आप एक समय पे दिखाते हो। ऐसा नहीं है आप आप इंटेलिजेंट आज हो लेकिन कल नहीं हो सकते हो क्योंकि आपसे कोई ज्यादा इंटेलिजेंट आ जाएगा। Standard test of intelligence reflect individual difference, basic cognitive process and level of understanding of learners. Standard test क्या होता है? स्टैंडर्ड टेस्ट ऑफ इंटेलिजेंस क्या दिखाता है? मतलब कोई भी सा इंटेलिजेंस टेस्ट जो कि स्टैंडर्ड टेस्ट है उसको अगर हम टेस्ट करेंगे तो उसमें क्या दिखेगा? इंडिविजुअल डिफरेंस दिखेगा। जो अच्छे स्टूडेंट है वो अच्छे मार्क्स रखेंगे, जो अच्छे नहीं है तो उसका अच्छा मार्क नहीं आएगा। कॉग्निटिव प्रोसेस दिखाएगा कि बच्चा सोच कैसे रहा है, और लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग, हर एक लर्नर किस लेवल पे सोच रहा है वो भी हमें समझ में आ जाएगा। तो इंटेलिजेंस टेस्ट से हम पता कर ही सकते हैं। It helps for further learning of learners, help counsellor to adapt strategy as per the learners ability and interest. इससे आपको लर्नर्स के बारे में पता चल जाएगा। जो काउंसलर रहेगा वो उस हिसाब से स्ट्रेटेजी डेवलप करेगा, बच्चों को कैसे वो पढ़ाएगा। यूज क्या करते हैं हम लोग इंटेलिजेंस टेस्ट को, काउंसलर को कैसे यूज करता है? काउंसलर तो बहुत ज्यादा यूज कर सकता है। It helps teacher to decide on instructional materials to be used in the class और फॉर एन इंडिविजुअल। क्या क्या मटेरियल जरूरी हो सकता है। It can be used for forecasting the future area of study और करियर, कौन सा फ्यूचर एरिया हो सकता है। It can be used in vocational, educational, personal guidance, vocational, educational, personal guidance पे भी यूज हो सकता है। It can be also used for selecting an individual for a job, job के लिए भी आप सिलेक्ट करने के लिए भी इसे यूज कर सकते हो। टाइप्स ऑफ इंटेलिजेंस टेस्ट मैंने पढ़ाया था ऑलरेडी जब मैंने इंटेलिजेंस और पर्सनालिटी पढ़ाया था साइकोलॉजी में, फिर भी और एक बार पढ़ा देता हूं आपको। इंटेलिजेंस टेस्ट दो प्रकार से होते हैं, एक तो होता है इंडिविजुअल टेस्ट, दूसरा होता है ग्रुप टेस्ट, और इन दोनों का ही सेम डिवीजन होता है, वर्बल और non verbal. Verbal individual test होता है, नॉन वर्बल इंडिविजुअल टेस्ट होता है, वर्बल ग्रुप टेस्ट होता है और नॉन वर्बल ग्रुप टेस्ट होता है। क्लियर? अब आते हैं क्यूमुलेटिव रिकॉर्ड कार्ड। क्यूमुलेटिव का मतलब ही होता है सम टोटल, ठीक है। आज तक आपने जो भी किया है इसको क्यूमुलेटिव कहा जाता है। तो एक cumulative record is a systematic account of information about a student. एक स्टूडेंट के बारे में सिस्टमैटिक अकाउंट आप रखते हो। It is an evaluation tool which presents a comprehensive record of the achievement or otherwise of each student in different aspect, physical, academic, moral, social and health. ये क्यूमुलेटिव रिकॉर्ड क्या करता है, मतलब कि आपको एक कॉम्प्रिहेंसिव आइडिया देता है बच्चे के बारे में, फिजिकल मतलब फिजिकल एक्टिविटीज के बारे में, फिजिकल अचीवमेंट के बारे में, मतलब हाइट, वेट वगैरह वगैरह। एकेडमिक, आज तक क्या उसका एकेडमिक रिकॉर्ड रहा है, मोरली वो कितना स्ट्रांग है, सोशल स्टेटस उसका क्या है, हेल्थ उसका कितना अच्छा है या फिर उसको कुछ डिजीज है वगैरह वगैरह, ये सब कुछ आपको क्यूमुलेटिव रिकॉर्ड कार्ड में मिल जाएगा। आप कहोगे क्यूमुलेटिव रिकॉर्ड कार्ड क्यों चाहिए? क्योंकि जब काउंसलर किसी को counselling करता है तो उसके हिस्ट्री, पास्ट, प्रेजेंट सभी के बारे में उसको जानना जरूरी है। अगर नहीं जानेगा तो वो नहीं समझ पाएगा कि ये जो पर्सन है वो किस टाइप का है। It is a record indicating the pace of growth, development of the student in all aspects from beginning to the end of school career and can be thought as a mirror that reflect the overall development of student. मतलब कि आज तक का growth development का सारा चीज उसको समझ में आएगा। ये एक मिरर है जो कि उसका overall development को दर्शाता है। यहाँ तक सबको समझ में आ गया? एक बार यस लिख दीजिए। चलिए ग्रेट, बहुत अच्छे, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Need of cumulative record card. हम आ, मतलब एज अ काउंसलर क्यों चाहिए? First, to give complete picture of the pupil all round development और progress different areas like physical, academic, moral, social and health. देखिए, आप एक काउंसलर हो, आपके पास वो कुछ प्रॉब्लम लेके आया है, तो आप उसका पूरा हिस्ट्री जब तक नहीं देखते हो, पूरा रिकॉर्ड कार्ड नहीं देखते हो, तो आपको पूरा पर्सनैलिटी समझ में नहीं आएगा ना। एक ही प्रॉब्लम को देख के कभी भी, मतलब सिचुएशन ओनली एक सिचुएशन से आप कुछ नहीं जान सकते हो। If you want to uh, you know judge a child or individual, if you want to counsel a child or individual, you have to completely understand the process. अगर जब तक आप complete समझ नहीं जाते हो, complete आपके सामने picture clear नहीं हो जाता, तब तक आप उसको अच्छे guidance नहीं दे सकते हो, अच्छे counselling नहीं दे सकते हो। To assess the child, his potentiality, interest, aptitude, talent. देखिए क्यूमुलेटिव रिकॉर्ड कार्ड में सब कुछ होता है, तो उसके पोटेंशियलिटी के बारे में पता चलेगा, इंटरेस्ट, एप्टीट्यूड, टैलेंट के बारे में भी पता चल जाएगा। To provide proper guidance and counseling taking into consideration of student curricular, co-curricular achievement. उसके curricular, co-curricular achievement को देख के आप properly उसे counseling कर सकते हो। To help parents and teachers in placement of pupil after the completion of schooling or study. मतलब कि उसके क्यूमुलेटिव रिकॉर्ड कार्ड के अनुसार ही आप उसको प्लेस कर सकते हो, किस जॉब में जाना चाहिए, कौन सा वोकेशन लेना चाहिए, इसके लिए बोथ पेरेंट्स एंड टीचर्स को ये एक प्रकार से guidance देता है। ठीक है, नेक्स्ट है contents of cumulative record card. आप सोच रहे होगे कि जो क्यूमुलेटिव रिकॉर्ड कार्ड में एक्चुअली होता क्या है, तो इसमें ये सब चीजें होते हैं। पर्सनल डेटा होता है, मैं इसको डिटेल में नहीं पढ़ूंगा, आपको पता ही है पर्सनल डेटा में क्या क्या होता है। एकेडमिक डेटा होता है, आज तक का उसका पढ़ाई का क्या रिजल्ट वगैरह हुआ है। हेल्थ डेटा रहता है, मतलब कि अगर उसको उसका क्या हैबिट्स हैं, एक्सरसाइज करता है कि नहीं करता है, कोई डिजीज है क्या, वगैरह वगैरह। को करिकुलर एक्टिविटीज डेटा, क्या क्या उसको पसंद है, आज तक क्या क्या उसने जीता है, एक्स्ट्रा करिकुलर या फिर को करिकुलर जो भी आप कहते हो। नेक्स्ट is personal characteristics, मतलब वो कितना इन्वॉल्विंग है, सोशल है या इंटेलिजेंस है या इमोशनली स्टेबल है या रिस्पॉन्सिबल है वगैरह वगैरह। Next record of counselling and guidance, आज तक या मतलब आज तक किसी ने इसको गाइड या फिर काउंसिल किया है या नहीं किया है, does he have some past occurrence, past record और नॉट, ये सब वगैरह हम देखते हैं। अब यूज कहाँ पे करेंगे, यूज क्यों करेंगे? First of all, this record gives a complete frame of pupil present state and predict future in some way or other. ये प्रेजेंट को दिखाता है उसका, और पास्ट को भी दिखाता है और फ्यूचर को भी इंडिकेट करता है, यहाँ पे यूज हो सकता है। It help to discover strength, weakness, special ability of the pupil. Pupil का स्ट्रेंथ वीकनेस जानने के लिए भी मदद कर सकता है। If the student change his institution, record will be useful to new authority to know the information about him. अगर मान लीजिए कोई बच्चा स्कूल चेंज कर देता है तो जो पुराना स्कूल है उसका जो रिकॉर्ड अगर नए स्कूल में पहुंच जाता है तो नया जो स्कूल है उसको इस बच्चे के बारे में डिटेल इंफॉर्मेशन मिल जाएगा। The cumulative record help the counsellor to find out the aptitude as well as attitude of individual. तो काउंसलर को एप्टीट्यूड और एटीट्यूड के बारे में भी पता चल जाता है। क्लियर? Then आते हैं टाइप्स में। टाइप्स में देखिए जो क्यूमुलेटिव रिकॉर्ड कार्ड होता है एक सिंगल कार्ड टाइप होता है। सिंगल कार्ड में सिंगल बच्चे के बारे में रहेगा, या तो पॉकेट टाइप। पॉकेट टाइप मतलब और छोटा बन जाएगा जहां पे सिर्फ और सिर्फ अचीवमेंट्स, जो की अचीवमेंट्स वगैरह में लिखे जाएंगे। Then folder type, folder मतलब इसमें सब कुछ रहेगा, पूरा आपका बड़ा सा फाइल रहेगा, पूरा फोल्डर, यहाँ पे सब कुछ मेंटेन होगा हर साल, ठीक है। Next is booklet type. Booklet और भी बड़ा होता है जहाँ पे इवन आपका हर साल का हर एक्टिविटी जो है उसमें रिकॉर्ड करा जाएगा, ठीक है। अब आते हैं टेक्निक्स ऑफ counselling. क्या टेक्निक्स होता है? मैंने कहा था टूल और टेक्निक में डिफरेंस ये होता है कि टेक्निक में आप प्रोसेस में इन्वॉल्व रहते हो, the counsellor himself और herself is involve. All programs of guidance and counselling focus on individual, सभी इंडिविजुअल पे फोकस करते हैं। For proper appraisal of the individual, data and information pertaining to all aspect of his personality and life are a prerequisite. यानी कि आप अभी जो भी मतलब कि फोकस कर रहे हो या फिर जो भी आप अप्रेज कर रहे हो किसी इंडिविजुअल के बारे में, जो भी डेटा इंफॉर्मेशन आप ले रहे हो regarding the personality of the individual, ठीक है, ये क्या होता है? It is just a prerequisite, मतलब आपके लिए ये बस शुरुआत है, यहाँ पे और भी डेटा आपको चाहिए पड़ेगा। A number of techniques have been developed by psychologist for this purpose. बहुत सारे टेक्निक्स डेवलप करे गए हैं साइकोलॉजिस्ट के द्वारा ताकि इसको uh, और भी बेहतर समझा जा सके। ऐसे बहुत सारे टेक्निक्स हैं जैसे कि testing techniques and non technique techniques which are also known as non standardized techniques. Types of counselling जो मैंने कहा अभी, टेक्निक्स क्या क्या होते हैं। फर्स्ट टेक्निक है इंटरव्यू, जो मैंने ऑलरेडी इंटरव्यू के बारे में पढ़ाया है। केस स्टडी, किसी एक केस को स्टडी करना। एनेक्डोटल रिकॉर्ड मैंने ऑलरेडी कहा है। डायरी तो आपको पता ही है, डायरी जिसमें हम सब कुछ लिखते हैं। एंड शेड्यूल, शेड्यूल होता है क्वेश्चनर जैसा ही होता है, बट here schedule means कि आप उस क्वेश्चन को खुद पूछोगे और खुद उसको लिखोगे। क्लियर? यहां तक सबको क्लियर है? mcqs पर चलें।
Okay good, चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन पर। देखिए, guidance, a guide is a person who, guide वो होता है जो कि guides any person of any field, guides in his her her own specialization, has an expertise in the field, all of the above. क्या होगा answer? Bharti, check your answer. Very good Jeeta, Lipak, सभी आंसर करें। Reena, okay, very good very good, keep answering. Yes, बहुत अच्छे, सभी का आंसर बी आ रहा है। So B is the correct answer. बहुत अच्छे। Guide his guide in his or her own specialization. अगर आप मुझे education पूछोगे तो मैं आपको गाइड कर सकता हूँ, बट अगर आप मुझे केमिस्ट्री पूछोगे तो शायद मैं ना कर पाऊँ, क्योंकि ये मेरा स्पेशलाइजेशन नहीं है। बता सकता हूँ लेकिन गाइड नहीं कर सकता इसमें डिटेल में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Question number two, a child faces problem in his study habit. Study habit में उसका दिक्कत आ रहा है तो उसको किस प्रकार का guidance चाहिए? Personal guidance, vocational guidance, educational guidance, social guidance. देखिए बहुत जल्दी सभी ने आंसर कर दिया है C. So C is the correct answer, educational guidance, क्योंकि यहाँ पे उसको स्टडी हैबिट डेवलप करना है। अगर पूछता कि कौन सा कोर्स वो परस्यू करे तो वहां पे बन जाता वोकेशनल guidance, मतलब वो किस वोकेशन में जाके पढ़ाई करेगा आगे, उसी के बारे में पूछ रहा है, ठीक है। Which among the following is not an aim of guidance? इनमें से कौन सा guidance का एम नहीं है? To assist a child in learning, to find out the problem of the child and solve it, to make the child explore possibility in his career, to complete the unfinished task of the child. सोच समझ के ये वाला आंसर कीजिएगा, देखते हैं कौन सही आंसर करता है। Okay very good, Jeeta, Kharabel, Gayatri, Bismita, Deeptishree, Mansi, Rajshree, Bhagyashree, Sangeeta, Shubhalakshmi, Lipak, Chetna, Sonali, Reena, Jyotsna, yes very good, Deepak, Satya, Monalisa, Trupti, Suchismita, ये कौन सा आंसर है? संगीता, जोशना, पिंकिना, किशोर, रंजन, आहुति, लिटिना, तिलोत्तमा, बहुत अच्छे, सभी का आंसर डी आया है। D is the correct answer. Guidance में कभी आप उसके लिए काम कंप्लीट नहीं कर दोगे। अगर कोई बच्चा है जो कि प्रॉब्लम सॉल्व नहीं कर पा रहा है, इसका मतलब नहीं है कि आप उसके लिए सॉल्व कर दोगे, वो खुद करेगा, लेकिन आप उसे जस्ट गाइड करेंगे। उसके बाद recreational guidance can also be termed as, इसको क्या कह सकते हैं? Leisure guidance, personal guidance, problem guidance, both B and C. फिर से डिफरेंट डिफरेंट आंसर्स आने लगे हैं। ओके वेरी गुड, चलिए बहुत अच्छे, सभी का आंसर ए आया है। So it is leisure guidance, क्योंकि रिक्रिएशनल guidance का मतलब ही होता है लीजर, लीजर टाइम को आप कैसे स्पेंड करोगे, ठीक है। Counselling is a process of, counselling का क्या प्रोसेस होता है? Providing assistance, think like others, finding solution of problem, all of the above.
Counselling किस चीज का प्रोसेस है? <clears throat> आसान सा सवाल है। Okay, very good Jeeta, Reena, Bhagyashree check your answer, Bharti, Sonali, Sangeeta, Chetna, Subhalakshmi, Litina, Satya, Kishore, Ranjan, Kharvel, Suchismita, Babysmita, Lipak, Diptishree, Priyanka, Rajashree, Monalisa, Jyotsnamayi, Manasi, Sangeeta, Trupti. Check your answers Manasi and Sangeeta. Okay, now all of you have answer D, so D is the correct answer, क्योंकि counselling में हम असिस्टेंस भी देते हैं, दूसरों के बारे में भी सोचते हैं, मतलब उसका क्या प्रॉब्लम हो रहा होगा उसके जैसा सोचते हैं, जिसको हम एम्पैथी कहते हैं, and then is solution of the problem. ठीक है, who has worked on central hypothesis? Central hypothesis पर किसने काम किया था? Daniel Goleman, Carl Rogers, Kurt Lewin, Robert Gagne. सबसे आसान सवाल था, डायरेक्ट क्वेश्चन था, ऐसे क्वेश्चंस को गलत तो नहीं करना है, तो सभी का आंसर बी आया है। So B is the correct answer, Carl Rogers is the right answer. Question number seven पे चलेंगे। In which counselling approach the counselee enjoys maximum freedom? ऐसे कौन से counselling अप्रोच है जहां पे काउंसली को पूरा फ्रीडम मिलता है? Rational counselling, non directive counselling, directive counselling, eclectic counselling. कौन सा ऐसा counselling है बताइए? यस, बहुत अच्छे, बहुत क्विक आंसर सभी का आया है, सभी ने आंसर किया है non directive counselling, B is the correct answer. ठीक है, नॉन डायरेक्टिव जहां पे काउंसलर ये नहीं कहता कि भागो, ये करो वो करो, नहीं, नॉन डायरेक्टिव वो आपको फ्रीडम देता है, लेकिन आप उसके guidance के अंडर में रहोगे तो बेटर कर पाओगे। ठीक है, what is the root word for counselling? Root word counselling का क्या है? काउंसली, काउंसला, काउंसिलिया, काउंसिलियम। देखते हैं कौन सा आंसर करते हैं। Okay, very good Sonali, Jyotsnamayi, Satya, Priyanka, Bharti, Sangeeta, Sangeeta again, Babysmita, Jeeta, Reena, Tilottama, Diptishree, Ranjan, Deepika, Lipak, Jyotsnamayi, Monalisa, Kishore, Suchismita, Gayatri, Subhalakshmi, Chetna, Mansi, Kharvel, Trupti, Rajshree, Sangeeta. बहुत अच्छे, सभी का आंसर डी आया है। Consilium is the right answer. Consilium का क्या मतलब है वो भी कमेंट में बताइए। Question number nine, K P R scale stands for. K P R scale का क्या मतलब है? Kuder property rating, Kuder preference record, Kuder proportion record, Kuder Peterson record. Yes, very good Jeeta, कह रहे हैं कि एडवाइस। कॉन्सिलियम का मतलब होता है एडवाइस देना। ठीक है, देखते हैं कौन कौन सही आंसर करता है। Question number nine, Diptishree, Jeeta, Sangeeta, Ranjan, Sangeeta, Litina, Satya, Priyanka, Babysmita, Chetna, Gayatri, Reena, Trupti, Tilottama, Ahuti, Litina, Monalisa, Lipak, Suchismita, Subhalakshmi, Bharti, Jyotsnamayi, Kishore, Sonali, Rajshree, Sangeeta. बहुत अच्छे, सभी का बी आंसर आया है। कुडर प्रेफरेंस रिकॉर्ड कहा जाता है के पी आर को। ठीक है, army alpha is a type of, मैंने पढ़ाया था साइकोलॉजी में, आर्मी अल्फा किस प्रकार का टेस्ट है? Group verbal intelligence test, group non verbal intelligence test, individual non verbal intelligence test, individual verbal intelligence test. देखिए बहुत जल्दी सभी का सही आंसर आ गया है, सभी ने आंसर कर दिया है, वेरी गुड, बहुत अच्छे, सो एब्सोल्युटली करेक्ट सभी का। तो ये ग्रुप वर्बल इंटेलिजेंस टेस्ट होता है, आर्मी बीटा होता है group non verbal intelligence test. ठीक है, so that's all for today, thank you all. If you have any queries you may ask now.